Hello Everyone, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही tasty paneer butter masala की recipe, वो भी हम बनाएंगे ढाबा स्टाइल, जो कि बहुत जल्दी बन जाता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ मैंने चार टमाटर लिए हैं, चार हरी मिर्ची, एक इंच का अदरक का टुकड़ा, छः से सात लहसुन की कलियाँ और थोड़ी सी यहाँ पे मैंने हरे धनिए के डंठल यूज़ किए हैं और दस से बारह काजू लिए हैं। अब आपको क्या करना है, सिंपली एक मिक्सी जार लेना है और इन सबको इसमें ऐड कर देना है और काजू को भी साथ में ऐड कर देंगे। काजू को हम अलग से नहीं पीसेंगे, एकदम फाइन हमें इसका पेस्ट बना लेना है। इसको कर देते हैं साइड में। और यहाँ मैंने एक पैन लिया है, चार से पाँच टेबल स्पून आप इसमें ऑयल ऐड कर दीजिए। मैंने यहाँ रिफाइंड ऑयल लिया है, आप चाहें तो मस्टर्ड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। वन टेबल स्पून यहाँ बटर ले लेते हैं। अब इसको मेल्ट होने देते हैं। हाफ़ के जी मैंने यहाँ लिया है paneer. paneer को मैंने यहाँ क्यूब्स में कट कर लिया है और यहाँ मैंने मोटे मोटे paneer के पीसेस को कट किया है। एक एक करके सारे पीस को ड्रॉप कर देते हैं और इसमें हम ऐड कर देंगे half tablespoon red chilli powder और वन थर्ड टेबल स्पून हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। अब आपको क्या करना है, इसको बहुत ही केयरफुली इसकी साइडों को चेंज करना है। paneer हमारा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है तो इसके पीसेस टूट सकते हैं, तो इसकी पीसेस की साइडों को हम यहाँ चेंज कर देते हैं। और देखिए paneer में जो है वो कलर आ चुका है। बस ऐसा ही हमें paneer चाहिए था, ज़्यादा हम इसे डार्क ब्राउन नहीं करेंगे, बस हल्का सा हमें यहाँ पे ना इसको शैलो फ्राई करना था। बस अब क्या करना है, गैस को बंद कर देते हैं और इसको कर देते हैं साइड में। यहाँ एक विसिल लिया है मैंने, वन थर्ड कप मैंने इसमें ऑयल यूज़ किया है। यहाँ मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, दो चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे बटर। इसको हमें मेल्ट होने देना है और ऑयल को भी अच्छे से यहाँ पे हम पहले गर्म कर लेंगे। फिर इसमें हम ऐड कर देंगे खड़ा मसाला, जिसमें कि आधा चम्मच ज़ीरा, चार हरी इलायची और यहाँ पे एक मैंने दालचीनी का टुकड़ा लिया है। इसको हम इसमें ऐड कर देते हैं और तीस से चालीस सेकेंड हम इसे क्रैकल होने देते हैं। गरम मसाले का, खड़े मसालों का जो फ्लेवर होता है वो बहुत ही बढ़िया आता है हमारे यहाँ पनीर बटर मसाले में। तो तीस से चालीस सेकेंड क्रैकल कर देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब लहसुन। तो यहाँ लहसुन की कलियों को मैंने बिल्कुल फाइन कट कर लिया था, वो ऐड कर दी हैं। दो हरी मिर्चें ली हैं जिनको बहुत ही बारीक मैंने कट कर लिया है, वो ऐड कर देंगे। इसको भी तीस से चालीस सेकेंड हम यहाँ पे फ्राई कर लेंगे। उसके बाद यहाँ तीन मैंने प्याज़ें ली हैं, प्याज़ों को ऑमलेट कट कर लिया है, बिल्कुल बारीक बारीक वो हम मैंने यहाँ ऐड कर दी हैं। अब प्याज को हमें यहाँ पे कर लेना है फ्राई। तो यहाँ पे हम ब्राउन नहीं करेंगे, बस जब पिंकिश हो जाएगी प्याज हमारी तब तक हमें इसको फ्राई करना है। देखिए जब तक ऐसा कलर नहीं आता तब तक हमें यहाँ पे प्याज़ों को फ्राई करना है। अब हमें इसमें ऐड कर देने हैं बेसिक मसाले, जैसे कि एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर ऐड कर देंगे, एक चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे और एक चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर। पर आप मिर्चों की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकती हैं, क्योंकि मैंने यहाँ टमाटरों में भी मिर्चें ऐड की थी जब पीसे थे, और पहले भी दो मिर्चें मैंने इसमें ऐड की हैं। तो यहाँ पे आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं खाना तो आप इसमें ज़्यादा डाल दीजिए, नहीं तो आप इसमें कम भी कर सकते हैं। अब इसको हमें यहाँ पे अच्छे से भून लेना है। दो से तीन मिनट मसालों को भूनने के बाद यहाँ पे हमने जो पेस्ट रेडी किया था टमाटर का, काजू का, हरी मिर्चों का, वो हमें इसमें ऐड कर देना है और इसको बहुत ही अच्छे से भून लेना है। जब तक भूनना है जब तक ऑयल अच्छे से रिलीज़ नहीं हो जाता। इसमें नमक ऐड करेंगे। यहाँ मैंने आधा चम्मच नमक ऐड किया है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। आप यहाँ पे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक को ऐड कर लीजिए, यहाँ पे आप कम या ज़्यादा कर सकती हैं। तो मसाला यहाँ पर हमारा अच्छे से भून चुका है, बहुत ही अच्छे यहाँ पे मसाला भूनने की ना खुशबू आ रही है। तो बस हमें इस स्टेज पे ऐड कर देनी है क्रीम। तो यहाँ मैंने फाइव टेबल स्पून इसमें क्रीम ऐड की है। आप चाहें तो इसमें दूध की मलाई भी ऐड कर सकते हैं। दूध की मलाई लीजिए, उसे अच्छे से बीट करिएगा और फिर ऐड कर दिएगा। जब आप इसमें क्रीम या मलाई ऐड करिए तो गैस की फ्लेम को लो कर दें और फिर ऐड करें। और ऐड करने के बाद इसे आपको जब तक अच्छे से भून लेना है दोबारा, जब तक ऑयल इसका दोबारा से रिलीज़ नहीं हो सक जाता। तो देखिए ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो चुका है और मसाले हमारे यहाँ पे ना बहुत ही अच्छे से भून चुके हैं और बहुत ही अच्छी यहाँ पे खुशबू आ रही है। तो बस अब इस स्टेज पे क्या करना है, आपको यहाँ पे paneer ऐड कर देना है। मैंने इसमें हल्दी ऐड नहीं की थी मसाला भूनते टाइम, क्योंकि मैंने यहाँ paneer में हल्दी ऐड की थी और paneer में जो थोड़ा बहुत ऑयल बटर था तो उसमें हल्दी थी, तो इसलिए मैंने हल्दी ऐड नहीं की थी। बस अब यहाँ पे आपको एक से दो मिनट तक हल्के हाथों से मसाले को भून लेना है, यानी कि paneer को अच्छे से मसालों के साथ यहाँ पे मिक्स कर लेना है। बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे और हल्के हाथों से करेंगे ताकि paneer की जो हमारे यहाँ पीस है वो टूटे नहीं। बहुत ही मज़े का यहाँ हमारा paneer बनकर तैयार होता है और बहुत ही जल्दी बन जाता है। कोई ऐसी वाली झंझट नहीं है कि आपको यहाँ पे काजू अलग पीसने हैं, टमाटर अलग पीसना, सभी चीज़ों को एक साथ पीसिए और झटपट आप इसे बना सकते हैं। अब यहाँ मैंने एक गिलास इसमें पानी ऐड कर दिया है और फिर दोबारा से अच्छे से मिक्स कर दिया है। आपको यहाँ पे जितना इसको लूज़ रखना है उतना आप पानी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे लीड से कवर कर देते हैं और चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर हम इसे बढ़ने देते हैं। तो यहाँ चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और देखिए कितने अच्छे से हमारा paneer यहाँ पे बन रहा है। तो बस अब यहाँ पे हम इसे अच्छे।
हैं और paneer बनके हमारा यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तैयार हो चुका है। बस अब आपको क्या करना है, इस स्टेज पे आपको यहाँ पर गैस को बंद कर देना है और इसमें आपको ऐड कर देना है कस्तूरी मेथी। तो यहाँ एक चम्मच कस्तूरी मेथी को पहले मैंने ड्राई रोस्ट किया था और फिर ऐड की है, इससे इसका टेस्ट ना बड़ा इन्हेंस हो जाता है। आधा चम्मच के करीब हम इसमें गरम मसाला ऐड कर देंगे और इन सभी चीज़ों को ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ग्रेवी में ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। गरम मसाले की बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इसमें। और यहाँ पर हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर देते हैं और ये देखिए ढाबा स्टाइल हमारे यहाँ paneer butter masala कितनी जल्दी बनके रेडी हो चुका है। तो चलिए जी अब कर लेते हैं हम इसे डिश आउट। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि आपकी ये डिश कैसी बनी। जब तक आप इसे ट्राई नहीं करेंगे तो आपको बिल्कुल नहीं पता चलेगा इसका टेस्ट कैसा था। और मुझे पूरी उम्मीद है कि इसका टेस्ट ना आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो इसे हम सर्व करेंगे रोटी, चपाती या फिर राइस के साथ। सभी के साथ ना ये बहुत ही tasty लगता है। अगर आप पहली बार मेरी channel पर विज़िट कर रहे हैं तो channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह की tasty tasty recipe देखने को मिलती रहे। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।